हेलो दोस्तों, जीवन की सबसे बड़ी बात है, हम सभी को खुशी चाहिए। राजा को खुशी चाहिए तो रंक को भी, साधु को खुशी चाहिए तो साधारण इंसान को भी। हो सकता है कि इस खुशी व आनंद की परिभाषा व इसका स्वरूप सबके लिए अलग हो, लेकिन मूल बात यही है, हम सभी को खुशी की तलाश है व हम सभी को खुशी चाहिए। अब खुशी चाहिए जितना सच है, हम खुश नहीं हैं, यह भी उतना ही सच है। तो दोस्तों, मैं आई हूँ आनंदमय और खुशहाल जीवन की एक छोटी सी कुंजी लेकर। मेरे साथ चलते चलिए, देखिए कैसे हम सभी निरानंद से आनंद की तरफ़ बढ़ते हैं। छोटा बच्चा जैसे कि पैदा होते ही दौड़ नहीं सकता, आहिस्ता आहिस्ता पलटना सीखता है, बैठना सीखता है, घुटनों के बल चलता है और फिर खड़ा हो जाता है। शुरुआत में चलते चलते धप से बैठ जाता है, यानी कि बहुत देर चल नहीं सकता, और फिर दौड़ना सीख जाता है। है कि नहीं, आप ही बताइए। तो आपको और मुझे भी छोटे छोटे कदम लेने होंगे, यानी कि कुछ छोटी छोटी आदतें डालनी होंगी जिससे कि हम अपने भारी मन को परिवर्तित कर सके। हमारे दैनिक जीवन में कुछ छोटी छोटी व सरल आदतों का प्रयोग करना होगा, जैसे कि सर्वप्रथम दिल खोलकर हंसिए दोस्तों। हँसी काफी संक्रामक होती है। आप हंसेंगे मुस्कुराएँगे तो आपके आसपास के लोग भी हंसना सीख जाएँगे। हँसी एक ऐसी औषधि है जो मुश्किल स्थिति को भी सरल बना देती है। यहाँ मैं पारिवारिक स्थिति की बात कर रही हूँ। एक मुस्कान से गंभीर स्थिति सरल हो सकती है। संपर्क सही रहते हैं, मन मस्तिष्क यानी कि आपका मूड अच्छा रहता है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, हँसी से आप सबसे ज्यादा खुश रह सकते हैं। आपका मुस्कुराता चेहरा सबसे ज्यादा सुंदर है, आपके लिए और हम सभी के लिए। तो दोस्तों, हँसते मुस्कुराते रहिए। Bye bye.